हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल वी टेक्निकल में। आज हम इस वीडियो में सीखेंगे एक्सेल में हम कैसे data entry करते हैं। तो इस वीडियो में हम पूरा प्रोसेस सीखने वाले हैं data entry का। तो जिसमें कि अगर आपकी टाइपिंग स्पीड बहुत ज़्यादा है तो कम समय में बहुत ज़्यादा डेटा टाइप कर सकते हो। अगर आपको data entry करनी है तो यहाँ पर आपकी टाइपिंग स्पीड बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। अगर आपकी टाइपिंग स्पीड बहुत ज़्यादा है तो यहाँ पर आप बहुत ज़्यादा डेटा टाइप कर सकते हो। तो हम इस वीडियो में एक फॉर्म के द्वारा data entry करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी बेनिफिट हो। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे हम अभी एक्सेल सीट में हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर एक फॉर्म रेडी करना है, उसमें हम data entry करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम फर्स्ट रो को छोड़ देंगे, उसके बाद सेकंड रो में आएंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे सीरियल नंबर नंबर और इसके बाद हम टैब बटन प्रेस करेंगे। उसके बाद हम सेकंड कॉलम में जाएंगे और यहाँ पर लिखेंगे नेम और उसके बाद थर्ड कॉलम में हम लिख देंगे एड्रेस और उसके बाद हम लिख देंगे फोर्थ कॉलम में जेंडर और उसके बाद हम फाइव कॉलम में लिखेंगे यहाँ पर डिपार्टमेंट और उसके बाद हम यहाँ पर लिख देंगे सैलरी। यहाँ पर हमें इतना ही डेटा अभी टाइप करना है, तो इसके लिए मैंने इतनी ही हेडिंग लिखी है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इन सारे कॉलम को एडजस्ट कर लूँगा। मैं नेम वाले कॉलम को थोड़ी बड़ा बना लूँगा और उसके बाद एड्रेस वाले को भी थोड़ी बड़ा कर लूँगा और उसके बाद जेंडर वाले कॉलम की विड्थ भी मैं थोड़ी ज़्यादा कर दूँगा और उसके बाद डिपार्टमेंट वाले कॉलम की भी विड्थ ज़्यादा कर दूंगा और उसके बाद सेल्स वाले कॉलम की भी विड्थ यहाँ पर मैंने ज़्यादा कर ली है। उसके बाद मैं इसे सेलेक्ट करूँगा और सेलेक्ट करने के बाद मैं इस तरह से इसे नीचे को सिलेक्ट कर लूँगा। जितना मुझे यहाँ पर data entry करना है मैं उतनी रेंज यहाँ पर सिलेक्ट कर लूँगा और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर से मैं बॉर्डर में जाऊँगा और यहाँ पर से मैं ऑल बॉर्डर कर दूँगा। तो फर्स्ट रो की हम थोड़ी सी हाइट ज़्यादा कर लेंगे और इसको हम इस तरह से सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर हम इसे मर्ज टैब में जाके मर्ज कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे एम्प्लॉय डेटा फॉर्म लिख देंगे। तो मैं टाइप करूँगा employee employee data entry form, enter press करूँगा। फिर से मैं इसे सेलेक्ट करूँगा और मैं इसका फॉन्ट साइज़ यहाँ पर से बढ़ा लूँगा और यहाँ पर से मैं इसे मिडिल में कर लूँगा और इसमें मैं एक कलर दे दूँगा और कलर देने के बाद मैं यहाँ पर जो इसका फॉन्ट कलर है वो भी यहाँ पर मैं चेंज कर दूँगा। यहाँ से मैंने इसका कलर दे दिया वाइट। तो इस तरह से हमारी ऊपर की हेडिंग हो जाएगी। तो इस तरह से हमारा फॉर्म का नेम हो जाएगा और उसके बाद हम यहाँ पर से हेडिंग को सिलेक्ट करेंगे इस तरह से और सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर से इसमें भी एक कलर दे देंगे। यहाँ पर से हमने इसका कलर भी दे दिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारी यहाँ हेडिंग है सीरियल नंबर वाली हेडिंग है, इसे हम इस तरह से सिलेक्ट करेंगे और इस यहाँ पर से इसे बोल्ड कर लेंगे। सीरियल नंबर दे देंगे। तो यहाँ पर मैं वन लिखूंगा और एंटर प्रेस करूँगा। उसके बाद टू लिखूंगा, एंटर प्रेस करूँगा।
वन और टू को इस तरह से सिलेक्ट करूँगा और नीचे को ड्रैग कर दूँगा। तो यहाँ पर मैंने ड्रैग कर लिया और मैंने जैसे ड्रैग किया तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा सीरियल नंबर आ गया। उसके बाद हम क्या करेंगे कि हमें यहाँ पर से फाइल में जाना है या तो फिर हमें कस्टमाइज टूल बार में जाना है। जैसे हम इसमें से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलेगा मोर कमांड्स करके, या तो हम इसमें भी जा सकते हैं या फिर हम यहाँ पर से फाइल में जाएंगे और फाइल में जाने के बाद हमें यहाँ पर लास्ट ऑप्शन मिलता है ऑप्शन करके, इसमें हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारे सभी टूल बार शो करेंगे। यहाँ पर से हमें पॉपुलर कमांड को हटा के ऑल कमांड्स को सिलेक्ट कर देना है और यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सारे कमांड आएंगे। यहाँ पर से हमें फॉर्म टैब को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर से ऐड कर देना है। जैसे हम ऐड करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर से हमें ओके कर देना है। फॉर्म टैब ऐड हो जाएगा और यहाँ पर से हमें इसे एक्टिव करना होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर हमें नेम से हेडिंग को सिलेक्ट कर देना है इस तरह से। हेडिंग सिलेक्ट करने के बाद हमें इसमें क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरह का आएगा और यहाँ पर से हमें ओके कर देना है। तो जैसे हम ओके करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा फॉर्म रेडी हो जाएगा। फर्स्ट जो हेडिंग दिखेगी वो दिखेगी नेम और ये सारी हेडिंग यहाँ पर से शो करेगी इस फॉर्म में। यहाँ पर आप देखेंगे हमें यहाँ पर राइट साइड में नेक्स्ट दिखाई देगा और उसके बाद डिलीट जो कि एक्टिव नहीं है और रिस्टोर ये भी एक्टिव नहीं है। देखेंगे रिस्टोर के बाद हमें यहाँ पर फाइंड प्रीव्यू मिलता है और उसके बाद फाइंड नेक्स्ट और क्राइटेरिया और क्लोज। यहाँ पर हमें नेम के आगे नेम टाइप कर देना है और एड्रेस के आगे हमें एड्रेस टाइप कर देना है। तो यहाँ पर मैं आपको करके बताऊंगा। यहाँ पर मैं एक नेम टाइप कर लूँगा और नेम टाइप करने के बाद हमें टैब बटन प्रेस करना है। तो हम यहाँ पर दूसरे कॉलम में जाएंगे एड्रेस में और एड्रेस हम इसका टाइप कर देंगे और फिर से टैब बटन प्रेस करना है। उसके बाद हम थर्ड कॉलम में चले जाएंगे। यहाँ पर मैं इसका डिपार्टमेंट लिख देता हूँ और डिपार्टमेंट लिखने के बाद मैं यहाँ पर इसकी सैलरी लिख दूंगा और जैसे हम सैलरी लिख देंगे उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे हमारा यहाँ पर फॉर्म फिल हो जाएगा। और फिल हो जाने के बाद हमें यहाँ पर से या तो न्यू कर देना है या फिर हम एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर हम न्यू कर देंगे। जैसे हम न्यू करेंगे पर आप देखेंगे वो यहाँ पर टेबल में फिल हो चुका है। जो भी हम फॉर्म में फिल करेंगे वो यहाँ पर टेबल में फिल हो जाएगा। तो अगर हमारी टाइपिंग स्पीड ज़्यादा होगी तो हम इसमें बहुत तेज़ी से काम कर सकते हैं। अगर हमें जो हमने फॉर्म में चेंजेस करना होगा तो हम यहाँ से हम फाइंड प्रीव्यू करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो भी हमने फॉर्म में डिटेल भरी थी वो यहाँ पर दोबारा शो करेगी और यहाँ पर से हम उसमें चेंजेस कर सकते हैं। उसके बाद हम न्यू कर देंगे। अगर हमें इसे डिलीट करना होगा तो यहाँ पर से हम डिलीट करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा डेटा यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं डिलीट करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे display record will be permanent delete. तो जैसे मैं इसमें डिलीट मैं क्लिक करूँगा तो सारा का सारा जो भी हमने फॉर्म में फिल किया है वो यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर मुझे इसे डिलीट नहीं करना है तो मैं यहाँ पर से इसे कैंसिल कर दूंगा और इसे न्यू कर दूंगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा डेटा फिल इस तरह से होगा। और उसी तरह फाइंड नेक्स्ट में हमने जो फाइंड नेक्स्ट लिखा होगा हम फाइंड नेक्स्ट भी कर सकते हैं और क्राइटेरिया भी कर सकते हैं, क्लोज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दूसरा भी टाइप करके दिखाऊंगा। मैं यहाँ पर नेम लिख देता हूँ और उसके बाद टैब बटन प्रेस करूँगा और एड्रेस लिख दूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पर जेंडर लिख दूँगा और टैब बटन प्रेस करूँगा और मैं यहाँ पर इसका डिपार्टमेंट लिख दूँगा और उसके बाद फिर से टैब बटन प्रेस करूँगा और यहाँ पर इसकी सैलरी लिख दूँगा और एंटर प्रेस करूँगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो मैंने फॉर्म में फिल किया था वो यहाँ पर फिल हो जाएगा। इसी तरह मैं बहुत सारा डेटा यहाँ पर फिल कर सकता हूँ फॉर्म के द्वारा। इस तो इस तरह हम करते रहेंगे, हमारा पूरा प्रोसेस है। तो यहाँ पर मैं कुछ डेटा आपको टाइप करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने सभी एम्प्लॉय का data entry कर लिया है। जिस अगर हमें प्रीवियस डेटा में कुछ चेंजेस करना होगा तो पर से हम फाइंड प्रीवियस करेंगे और अगर नेक्स्ट में करना है तो हम यहाँ पर से नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। तो मैं न्यू कर लेता हूँ। तो इस तरह से हम फाइंड प्रीव्यू कर सकते हैं और यहाँ पर से हम इसे क्लोज करें तो यहाँ पर से फॉर्म हट जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम फॉर्म को हटा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे हम एक्सेल में इस तरह से data entry करते हैं। अगर जब हमारा data entry का काम पूरा हो जाता है तो हम यहाँ पर से क्लोज कर देते हैं और यहाँ पर से data entry का फॉर्म हट जाता है। तो इस तरह से हम एक्सेल में data entry करते हैं। तो यहाँ पर हमारी टाइपिंग स्पीड बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। अगर हमारी टाइपिंग स्पीड ज़्यादा नहीं है तो हम बहुत कम डेटा टाइप कर सकते हैं। अगर हमारी टाइपिंग स्पीड बहुत ज़्यादा है तो हम यहाँ पर बहुत ज़्यादा डेटा टाइप कर सकते हैं। आई होप फ्रेंड आपको यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में।